तो इन पांच राज्यों में चुनावे बिगल बच गया है असरे में सभी राजनितिक दल अपनी अपनी जीत के दावे ठोक रहे हैं लेकिन क्या कहता है इन पांच राज्यों का सियासी गड़त देखे हमारी इस रिपोर्ट में विधान सभा चुनाव को लेकर मध्यप्रदेश राजिस्तान चत्रजगर और मिजोरम में इन दिनों सियासी उफान चरम पर है खासतोर पर मध्यप्रदेश और राजिस्तान को लेकर बीजीपी और कॉंग्रिस की तमाम बड़ी नीता अपनी पूरी ताकत छोके हुए है बीजीपी की ओर से चाहां खुद प्रधान मंचुन नीत्रमोदी और पार्टी अध्यक्ष अमिशाख मूर्चा समालते हुए है तो वे कॉंग्रिस अध्यक्ष राहूल गांदी भी लगतार दोनों राजियो की दोरे पर कॉंग्रिस के पक्ष में मोहल बनाने में जूटे है हाला कि इन चुनाव में कौन बाजी मारेगा ये तो वक्त ही बताएगा लेकिन फिलहाल इन राज्जु के सियासी सम्मिकरण क्या कहते हैं इस पर एक नज़र डालते है मध्यप्रदेश में क्या है मौझूदा इस्तथी मध्यप्रदेश में विधान सवा की कुल 271 सीटे हैं जिन में से 230 सीटों पर ही चुनाव होते हैं और बाके एक सदस्य को नामित क्या जाता है पर देश में पिष्टे बार साल 2013 में विधान सवा चुना हुए थे जिसमें बीजीपी को 166 सीटे मिली थी जबकि कॉंग्रेस को 57, बस पाको 4 और अन्य के खाते में 3 सीटे आई थी कौन-कौन सी पार्टियां है मैदान में वैसे तो मध्यप्रदेश की सियासी लड़ाई प्रमुकुरूप से कॉंग्रेस और बीजीपी के बीजी ही है लेकिन इसके लावा मायवती की बहुजर समाज़ पार्टी भी राज्यों में एक बड़ी ताकत है हाला कि स्पार्ट के चुनाव में इन तीनों पार्टियों के अलावा भी कई पार्टिया मैदान में उतरने की तयारी में है इनमें समाज़ पार्टी पार्टी, कॉंडवाना, गंतंत्र पार्टी और जयस यसे संगठन शामिल है इसके साथ ही SCST Act और प्रोमोशन में आरक्षन के खिलाव स्पार्ट की अनारक्षित समाज़ पार्टी ने भी चुनाव लड़ने का एलान क्या है राजिस्तान में क्या है सियासी समिकरण राजिस्तान में विधान सबा के कुल 200 सीते हैं प्रोमोशन के चुनाव से देखे तो एक बार यहां BGP और एक बार कॉंग्रिस सत्ता में आती है और साल 2013 की विधान सबा चुनाव में यही देखने को मिला था जब BGP ने कॉंग्रिस को सत्ता सभी दखल कर वसंदराजय की निट्ट्ट्ट्व में सरकार बनाई थी 2013 के चुनाव में BGP यहां 163 सीटों के साथ सबसे बड़ी पार्टी बन कर उब्री और ही कॉंग्रिस में 21 सीटों पर सिमिट कई कौन-कौन से दल होंगे राजस्थान के रण में मद्यप्रदेश के तरह ही राजस्थान वे मुख्या रूप से कॉंग्रेस और BGP के बिश्टकर है हलाकिन दोलो दलों के अलावा भी कई शेत्रे पार्टिया इन चुनाव में अपने किस्मत आजमा रही है बिश्टकर और नाशनल पीपल्स पार्टि के अलावा गंशाम तीवारी ने BGP से बगावत कर अलग खरत वाहनी पार्टि बनाई है इसके लावा निर्दले विधाया का हनुमान बैनिवाल ने भी आपने समठ्थोकों को चुनाव में उतारने की प्लानिंग की है चतिसगर में कॉंग्रिस पर भारी BGP, चतिसगर में विधान सबा की कुल 90 सीटे हैं 2013 की विधान सबा चुनाव में BGP को 49, कॉंग्रिस को 49, बसपा को 1 और अन्य को 1 सीट मिली थी रमन सिम के अगवाई में BGP ने लगातार तीसरी बार कॉंग्रिस को माद दे कर सरकार बनाई थी बता दे के चतिसगर में कुल 27 चुले हैं, वहीं राजे में कुल 51 सीटे समान्य, 10 सीटे सी और 29 सीटे सी के लिए आरख्षित हैं BGP कॉंग्रिस के लावा कौन-कौन होंगे मैदान में, 36 गड की सियासी रण भूमी में मुख्य मुकाबला BGP और कॉंग्रिस के बीच है लेकिन इन चुनाओं में कॉंग्रिस कोई जटका भी लगा है लेकिन कॉंग्रिस से बगावत कर अजीज जोगी ने 36 गड जनता कॉंग्रिस जोगी नाम से पार्टी बनाई है उन्होंने मैवती की PSP से गड बंदन क्या है हाला कि इसके लावा गुणावना गंतंत्र पार्टी भी मैदान में है क्या कहता है मिजोरम का गणित पुर्वतर के राज मिजोरम में विधानसभा की कुल 40 सीटे है विधानसभा चुनाव में इन 40 सीटों में से कॉंग्रिस को 34, MNF को 5 और MPC को 1 सीट मिली थी हाला कि इस बार इन तीनों पार्टियों के अलावा बेज़ीपी ने भी मैदान में अपने किस्मत आजमाने का फैस्ता क्या है इन चार राजों के अलावा बात तेलंगाना की भी कर लेते हैं हाला कि वैसे तो इस राज में चुनाव अगले साल लोकसभा चुनाव के साथ होने हैं लेकिन तेलंगाना की मुखे मंद्री केसी आर ने समय से ही पहले विधानसभा भंकरने के सिपारिश कर दी थी तेलंगाना की सियासे समिकरण पर नज़र डाले तो यहां कुल 119 विधानसभा सीटे हैं जिन में से केसी आर की पार्टी टियारेस को 90 सीटे मिली थी जबकि कॉंगरेस को 13 OEC की पार्टी AIMIM को 7, BJP को 5, TDP को 3 और CPIM को 1 सिट मिली थी और इस बार भी इनी पार्टों के बीच मुकाबला है